Good morning students. Once again you are most welcome in online class of Mohta Public School. I am Prabha Kaushik, your English teacher. Students, today we are going to start our remaining lesson for The Littile Fir Tree. The Little Fir Tree. देखिए स्टूडेंट्स, हमने पिछली क्लास में हमने पढ़ा था, प्रीवियस क्लास में, कि शेट्टी नाम का जो मैजिशियन होता है, जब वह अपने घर लौट रहा होता है तो अचानक बारिश शुरू हो जाती है, तो वह बचने का स्थान देखता है और उसको एक देवदार का वृक्ष यानी पेड़ नजर आता है और वह बचने के लिए उसके नीचे चला जाता है। फिर जैसे ही वह बारिश थमती है, रुकती है, तो वह बड़ा खुश होता है कि वह भीगा नहीं, और फिर वह कहता है कि तुम मेरे प्रति, यानी ये फर ट्री को कहता है कि तुम मेरे प्रति बड़े दयालु रहे हो, मैं आपको इनाम देना चाहता हूँ, तुम मुझसे चार अपने विशेष मांगो और मैं इनका पूरा करूँगा। फिर जो फर ट्री है वो अपनी फोर विशेष माँगता है। तो पहली उसकी विशेष होती है कि उसके पास में सुई जैसी पत्तियाँ होती है और बर्ड्स भी उस पर घोंसला नहीं बनाते, तो वह इसलिए माँगता है कि मेरे दूसरे फ्रेंड्स की तरह मेरी भी ग्रीन पत्तियाँ हो जाए जिससे बर्ड्स भी घोंसले बनाए। तो अगली सुबह क्या होती है, उसकी विश पूरी हो जाती है और उसकी हरी पत्तियाँ आ जाती है। लेकिन क्या होता है, एक बकरी उसके पास में आती है, अलोंग मीन्स पास में, अलोंग मीन्स ये देखिए students, along, A L O N G, along means पास में। एक बकरी आई और उसकी सारी ग्रीन पत्तियाँ खा गई, तो वह बड़ा दुखी होता है। वह फिर वह विश, दूसरी विश माँगता है कि ग्रीन पत्तियों के बजाय मेरे गोल्ड लीव्स हो जाए, सोने की पत्तियाँ हो जाए, ताकि बकरी उसको खाएगी नहीं, यानी खा ना सके, क्योंकि पत्ती जो बकरी है वो गोल्ड लीव्स कभी नहीं खाती है। ओके, तो नेक्स्ट मॉर्निंग जब वह जगता है तो उसकी गोल्ड लीव्स हो जाती है। लेकिन क्या होता है कि आदमी जो एक, यानी आदमी आते हैं, यानी एक आदमी आया उसके पास में और उस सारी पत्तियों को चुरा ले गया। ओके, वैसे देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे दो ऐसे दिखा रखे हैं, दो मैन, लेकिन यहाँ पे वन मैन ऐसे शो किया हुआ है। तो आदमी आया और उसकी सारी पत्तियाँ चुरा ले गया। फिर वह बड़ा दुखी होता है। फिर वह कहता है कि इसकी बजाय मेरी ग्लास लीव हो जाए, शीशे की पत्तियाँ हो जाए, क्योंकि आदमी यहाँ पे मैन, ये मैन का प्लूरल यहाँ पर है, ये सिंगुलर हो गया, ये प्लूरल हो गया, तो दो होते ही प्लूरल हो जाता है। तो मेरी शीशे की पत्तियाँ हो जाए ताकि आदमी उसको नहीं नहीं चुरा सकेंगे, यानी शीशे की पत्तियों को आदमी नहीं चुराते हैं। तो नेक्स्ट मॉर्निंग होती है, फिर क्या होता है, उसकी सारी शीशे की पत्तियाँ हो जाती है और फिर वह बड़ा खुश होता है। लेकिन रात को क्या होती है, हवा चलती है, ब्लू मीन्स बहने लगी या चलने लगी, रात को हवा चलती है और सारी ग्लास की पत्तियाँ क्या हो जाती है, टूट जाती हैं। अब देखिए इसकी चार फोर विशेष हो गई, एक तो ग्रीन, ग्रीन लीव्स हो गई पहले उसकी। फिर वह क्या करता है, फिर उसकी गोल्ड लीव्स हो गई, फिर उसकी क्या हो गई, ग्लास लीव्स हो गई। ये हो गई उसकी तीन wishes, green leaves, gold leaves और क्या हो गया, ग्लास लीव्स। एंड फोर्थ ये क्या माँगता है, फोर्थ विशेज उसकी क्या होती है, ये देखिए। ओह डियर, अरे प्रिय या अरे यार, यहाँ पे यार भी ले सकते हैं लेकिन प्रिय ज्यादा सही रहेगा। ओह प्रिय, सेड the fir tree, यानी फर ट्री ने कहा, किससे कहा, अपने आप से कहता हुआ, अरे प्रिय यानी फर ट्री ने कहा, I like my old needle like leaves best, यानी मेरी जो पुरानी नीडल लाइक यानी जो सुई जैसी पत्तियाँ हैं वही सबसे अच्छी है। बेस्ट मीन्स सबसे अच्छी, किन में से अच्छी, ग्रीन लीव्स में से, गोल्ड लीव्स में से, ग्लास लीव्स में से। ओके, तो मेरी जो है ओल्ड नीडल लाइक लीव्स, मेरी जो सुई जैसी पुरानी पत्तियाँ हैं वही सबसे अच्छी है। फोर, फोर मीन्स के लिए होता है, लेकिन यहाँ पे होगा क्योंकि, क्योंकि goats do not eat them, क्योंकि बकरियाँ उसको नहीं खाती है, बकरियाँ उनको नहीं खाती है, यानी सुई जैसे पत्तियों को नहीं खाती है। No man can steal them, और आदमी भी उसको चुरा नहीं सकता। स्टील मीन्स चुराना और देम मीन्स उनको, और आदमी भी उनको चुरा नहीं सकता। The wind will do them no harm, और जो हवा है वह भी उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। हवा है वह भी इन पत्तियों को नहीं तोड़ पाएगी, यानी नुकसान नहीं पहुँचा पाएगी। Okay, the tree went to sleep, यानी जो ट्री है वह सो गया। ओके, ट्री है वेंट टू स्लीप यानी सोने के लिए चला गया या सो गया, यहाँ पे सो गया होगा, तो जो ट्री है वह सो गया। When it woke up the next morning, जब यह सुबह, जब यह, जब यह अगली सुबह जागा, नेक्स्ट मॉर्निंग मीन्स अगली सुबह, वोक अप यानी जग, जगा, जब यह अगली सुबह जगा, कौन, फर ट्री, यानी वह सो गया था और जब वह अगली सुबह जगा, it had all its needle back again, तो उसकी, उसकी क्या हो गई, नीडल्स यानी सुई जैसी पत्तियाँ दोबारा आ गई थी, वापस आ गई थी। उसकी सुई जैसी पत्तियाँ, नीडल्स मीन्स सुई जैसी पत्तियाँ, ऑल इट्स यानी उसकी सारी सुई जैसी पत्तियाँ वापस या दोबारा आ गई थी। फिर वह क्या कहता है, ओह I never, never means होता है कभी नहीं, ओह, ओह I never was so happy said the Littile Fir Tree, ये मीन्स अरे I never मैं कभी नहीं, वाज सो हैप्पी इतना खुश था, सो मीन्स इतना या बहुत, मैं इतना कभी नहीं खुश हुआ था, said the Littile Fir Tree यानी फर ट्री ने कहा कि मैं इतना पहले कभी खुश नहीं हुआ जितना कि मैं आज खुश हुआ हूँ, क्योंकि मेरी जो नुकीली पत्तियाँ हैं वही सबसे बेस्ट है, क्योंकि बकरी इनको खा नहीं सकती और आदमी इनको चुरा नहीं सकते और हवा इनको तोड़ नहीं सकती, नुकसान नहीं पहुँचा सकती। वैसे तो देखिए हवा में टूटती हैं पत्तियाँ, लेकिन इतना नुकसान नहीं पहुँचा सकती क्योंकि शीशे की पत्तियाँ तो बिल्कुल नाजुक होती हैं, वो टूट जाती हैं। तो इनके बजाय ये पत्तियाँ मेरी सबसे बेस्ट है, सबसे अच्छी है। किन में से? ग्रीन लीव्स, गोल्ड लीव्स और ग्लास लीव में से। तब ये सुपरलेटिव डिग्री, अ, यूज में ली गई है बेस्ट। ओके, Good better best. Good means अच्छा, बेटर मीन्स दो में से अच्छा और बेस्ट मीन्स सबसे अच्छा। ओके, तो students your chapter has completed. Okay, be safe, be healthy and take care self. Good bye, thank you very much.